प्रॉब्लम से स्वास्थ का ध्यान आपको हमेशा बनाए रखना है स्वास्थ का ध्यान रखिएगा इस समय धन हानी से बचाव करिए यात्रा पर अगर जा रहे हैं तो यात्रा में सावधानी बनाए रखिएगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुण का दान आप कर दें तो आपका दिन काफी हद तक पेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60 पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा व्रिशब राशी मांसिक तनाव आपका दूर होगा आर्थिक स्थिती आपकी अच्छी हो जाएगी परिवार में आपके खुशहाली आएगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें आपका दिन और भी ज़्यादा पेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 70 पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी परिवार में आपके खुशहाली आएगी संतान पक्ष से आपको सुख मिलेगा सिक्षा पृतियोगिता में आपको सफलता मिलेगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा अस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी पृतिशत यानि बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी धन लाब के अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं थोड़ा भी प्रियास करेंगे पैसे का अच्छा फाइदा आपको जरूर होगा रुके हुए तमाम काम आपके इस समय पूरे होंगे और करियर के मामलों में इस समय आपको सफलता मिलेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा सुनहरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 पृतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंगराशी अपने स्वास्ट का ध्यान बनाए रखें करियर में किसी तरह की लापरवाही ना करें कीम्ती सामान संभाल कर रखें वरना को सकता है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान करें आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा कन्याराशी वाद विवाद आपके हल होंगे वाहन खरीदने का योग इस समय बना हुआ है लेकिन काम का बोज बढ़ा रहेगा काम की अधिकता रहेगी आपके उपर हनुमान चालिसा का अगर एक बार आप पाठ कर लें आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन था आपके समस्या थी वो समस्या आपकी हल होगी कारो बार के मामले में सुधार होगा और धन की समस्या भी आपकी हल होती हुई दिखाई दे रही है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें आपका दिन और भी जादा शुब होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है ब्रिश्चिक राशी स्वास्थ में आपके सुधार होता दिख रहा है रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे संपत्ति का लाब इस समय आपको हो सकता है एक बार अगर हनुमान चालिसा का आप पाठ कर लें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी चोड़ चपेट से बचाव करें संतान पक्ष पर थोड़ा ध्यान दें आफिस में अपनी शान्ती बनाए रखियेगा वरना बेवज़ा के विवाद हो सकते हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मकर राशी मानसिक तनाव आपका बहुत हद तक कम होता हुआ दिखाई दे रहा है मिंटली आप थोड़े से बेहतर हो जाएंगे धन लाब के अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं और अगर आविवाहित हैं तो इस समय आपका विवाह तै हो सकता है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी स्वास्थ में आपके सुधार होता दिख रहा है करियर के मामलों में आपको सफलता मिलेगी रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे हनुमान चालिसा का अगर एक बारा पाठ कर लें आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा बैंगनी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा मीन राशी करियर के मामले में आपको सफलता मिलेगी धन लाब के योग आपके लिए बने हुए हैं प्रेम संबंधों की शुरुवात इस समय आपके लिए हो सकती है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आपके चुटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रॉलोजर से